नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince education point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC JE यानी जूनियर इंजीनियर की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट दोस्तों निकाली गई, जिसमें आपको सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तीनों डिपार्टमेंट में आपकी वैकेंसी रहेंगी। तो दोस्तों हम इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में जानने वाले हैं कि इसके एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या होगी, क्वालिफिकेशंस क्या क्या मांगी जाएगी इसमें, साथ ही एज लिमिट क्या होगी इसके बारे में, और इसकी फ़ीस वगैरह कितनी है, कब से कब तक के लिए फॉर्म अप्लाई कर पाओगे, एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, मीन्स इसके बारे में मैं आपको complete detail and information share करने वाला हूँ। तो दोस्तों आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। अगर आप इसके बारे में कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एसएससी की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं junior engineer civil mechanical electrical examination 2024। सबसे पहले इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है 28 मार्च 2024 से इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, यानी अभी कुछ समय से पहले आपका लिंक एक्टिवेट हो चुका है इसका। साथ ही बात करना चाहूँ, देखिए इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है वो आपकी रखी गई है कितनी, अठारह अप्रैल 2024 इसकी जो लास्ट डेट रखी गई है, यानी तब तक आप इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे। ठीक है भाई, तो यहाँ पे आपको जब से फॉर्म अप्लाई कर देना है। उसके बाद अगर आपका पेमेंट अगर रह जाता है किसी कारणवश तो पेमेंट आप 19 अप्रैल 2024 तक कर सकते हो। साथ ही दोस्तों देखिए अगर आपके फॉर्म भरते टाइम किसी भी तरह की आपसे दिक्कत हो जाती है तो आप उसको करेक्शन भी कर पाओगे। करेक्शन जो होने वाला है वो आपका 22 अप्रैल से लेके यहाँ पे 22 अप्रैल से लेके 23 अप्रैल 2024 के बीच में आपका होने वाला है, यानी दो दिन आपका करेक्शन चलेगा। साथ ही बात करना चाहूँ यहाँ पे टेंटेटिवली एग्जामिनेशन की डेट यहाँ पे आपको बताई गई है, वो आपको बताई गई है कितने, यानी कि यहाँ पे 4 जून से लेके आपका 6 जून के बीच में आप सभी का जो पेपर है 2024 में करा लिया जाएगा। ठीक है, टीयर टू की वहाँ पे कुछ बताया बताया नहीं गया है यहाँ पे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ये एक एसएससी की तरफ से न्यू आपका अपडेट है यहाँ पे, क्योंकि पहले अब एसएससी नहीं करता था, आपका नंबर जो जारी किया गया यहाँ पे। अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत होती है तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, अपना हेल्पलाइन नंबर इन्होंने जारी किया हुआ है। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं इसकी सबसे पहले सैलरी के बारे में आप सभी को मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपका अगर मैं बात करता हूँ ग्रुप बी के बारे में, गजेटेड ऑफिसर या नॉन गजेटेड के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए आपका जो सैलरी है वो पे लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी, और सैलरी जो है वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेके एक लाख एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक आपको इसमें पेमेंट जो है दिया जाएगा। ठीक है, बाकी यहाँ पे और पोस्ट है उनके लिए यहाँ पे पे लेवल सेकंड यहाँ पे बाकी आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, और बात कर लेते हैं देखिए आपके डिटेल यहाँ पे पोस्ट के बारे में, क्वालिफिकेशंस के बारे में आप लोग जैसा कि देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन के ना, नाम दे रखा है, और यहाँ पे अगर मैं बात करना चाहूँ तो देखिए आपकी पोस्ट दे रखी है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जेई, ठीक है, जेई और इसके आगे अगर आपको सी लिखा हो इस तरीके से कॉलम में तो इसका मतलब क्या है कि आपका सी का मतलब है सिविल। ठीक है, अगर मान लो आपके कॉलम में ई लिखा है तो इसका मतलब क्या है इलेक्ट्रिकल। ठीक है, और अगर आपके कॉलम में एम लिखा है इस तरीके से एम, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है मैकेनिकल। तो इस चीज़ को भी आपको यहाँ पे समझ लेना है, जैसे कि यहाँ पे आपका सिविल लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, जे ई सी लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये सिविल की वैकेंसी है। ठीक है, बाकी आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे सिविल में मान लो ये आपका डिपार्टमेंट रहेगा तो इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो रखी गई है वो आप लोग या तो आपने डिग्री कर रखी हो सिविल से, ठीक है, यहाँ पे आप लोग सिंपली देख सकते हैं degree in civil engineering from recognise university, और यहाँ पे अगर आपने साथ ही कोई थ्री ईयर डिप्लोमा कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग में तब भी आप इसमें एप्लीकेबल हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको यहाँ पे टू ईयर एक्सपीरियंस रखा गया है तो वो भी आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर लीजिएगा, ठीक है भाई। यहाँ पे एज लिमिट जो कि आप लोग देख सकते हैं तीस साल तक यहाँ पे एज लिमिट आपकी रखी गई है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। बाकी अगर मैं बात करना चाहूँ ऐसी अगर आप मैकेनिकल और जेई इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों के बारे में बात करें तो उनके लिए भी सेम प्रोसेस रहने वाला है। मगर अगर आपने डिग्री कर रखा है मतलब ठीक है मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल से, यानी कि बीटेक या बीई कर, कर रखा है तो आपने, तो भी आप इसमें एप्लीकेबल हैं, या फिर आपने थ्री इंजीनियरिंग डिप्लोमा कोई भी कर रखा है तो भी आप इसमें एप्लीकेबल हो, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। क्वालिफिकेशन सेम है, बाकी आप लोगों को यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आप लोगों को यहाँ पे अलग अलग होंगी, बाकी और बाकी सेम है, ठीक है। यहाँ पे ये सिविल वगैरह आप लोग अच्छे से चेक कर सकते हैं, ठीक है। सी सी का मतलब सिविल, एम का मतलब मैकेनिकल, ठीक है, ई का मतलब इलेक्ट्रिकल, ये चीज़ आप लोग यहाँ पे अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ब्रह्मपुत्र बोर्ड है ना, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, या जो कि आप लोग देख सकते हो, इसमें भी आपकी जो सिविल में वैकेंसी रहेंगी, ठीक है। बात करते हैं देखिए सेंट्रल वाटर कमीशन में देखिए मैकेनिकल की वैकेंसी है और आपकी सिविल की वैकेंसी है। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं central public water department C P W D में बात करें तो देखिए इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है और सिविल की वैकेंसी है। तो इसी तरीके से यहाँ पे आप लोगों को भी देख लेना है। कहीं कहीं क्या है कि सिंपली आपको डिप्लोमा मंगाए तो यहाँ पे केवल डिप्लोमा वाले ही एप्लीकेबल हैं, और अगर कहीं ऐसा है कि मतलब जिसमें डिप्लोमा के साथ में अगर आपने, ठीक है, डिप्लोमा कर रखा है तो ठीक है, अगर आपने डिग्री कर रखा है तो डिग्री वाले भी एलिजिबल हैं, लेकिन कुछ पोस्ट ऐसी हैं जहाँ पे डिप्लोमा वाले ही एलिजिबल हैं तो वहाँ पे केवल डिप्लोमा ही चाहिए। जैसे कि यहाँ पे दिखा हुआ है डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल रिकॉग्नाइज जो सक, जो सकते हैं engineering from a recognise university और इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली डिप्लोमा मांगे गए तो डिप्लोमा ही वाले ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ये चीज़ भी यहाँ पे आप लोगों को देख लेनी है। अगर आपके यहाँ पे डिग्री कहीं भी मांगे तो डिग्री वाले तो एलिजिबल हैं ही, साथ में डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशंस में अच्छे से चेक कर लेनी है, ठीक है भाई। चलिए बात कर लेते हैं और यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट के बारे में बताया गया है और बाकी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा इसको एक बार। वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए नौ सौ नौ सौ छियासठ के आसपास या नौ सौ अड़सठ के आसपास पोस्ट आपकी टोटल रहेंगी इसमें, ठीक है। अगर मैं बात करूँ देखिए बाकी आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था बॉर्डर देख सकते हैं बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यानी बी आर ओ के अगर मैं बात करूँ तो देखिए ओनली मेल कैंडिडेट के लिए वैकेंसी रहेंगी, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सिविल जो है पोस्ट, सिविल की पोस्ट रहेगी, जिसमें बात करूँ देखिए एस सी में इस तरीके से वैकेंसी है सेवेंटी सिक्स, ठीक है, एस टी में छत्तीस वैकेंसी है, ओ बी सी में एक सौ छत्तीस वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस में अड़तालीस है, यू आर में इतनी है एक सौ बयालीस है। अगर मैं बात करूँ टोटल सिविल में जो वैकेंसी है वो आपकी चार सौ अड़तीस पोस्ट रहेंगी। इसी तरीके से मान लो आप लोग इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का चेक करना चाहते हैं तो इस तरीके से यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है, आप लोग इस तरीके से चेक कर सकते हो, ठीक है भाई। और बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ब्रह्मपुत्र हो गया सेंट्रल, इसमें मतलब कितनी कितनी वैकेंसी है किस किस कैटेगरी में वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। नेम ऑफ डिपार्टमेंट आप लोगों को यहाँ चेक कर लेना और आपकी ब्रांच भी आपको यहाँ पे चेक कर लेनी है वैकेंसी के बारे में, ठीक है।
ये चीज़ आप लोगों को खुद देखनी पड़ेगी, अगर मैं एक एक करके बताऊंगा तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, ठीक है ना। बाकी आपको रिजर्वेशन के बारे में मैं आपको बता देना चाहूँगा, जो भी मान लो रिजर्वेशन आपको मिलता है, जैसे कि आप मान लो एससी या एसटी कैटेगरी से हैं, ठीक है, तो आपको ईयर अगर मैं बात करूँ आपकी एज लिमिट में तो आपको पाँच साल की छूट मिलेगी, ठीक है। और मान लो अगर आप देखिएगा ओबीसी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको जो है तीन साल की छूट मिलेगी एज लिमिट में, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे अच्छे से चेक कर लेनी है, जो रिजर्वेशन मिलता है वो सभी के लिए मिलेगा, ठीक है। बाकी आप लोगों को यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। कुछ पोस्ट के लिए यहाँ पे देखिए आपका कुछ फिजिकल मांगा गया है तो उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा बात करूँगा, ठीक है ना। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। बाकी आपकी नेशनलिटी इंडियन, नेपाल, भूटान सभी सभी से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट के बारे में मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, एज लिमिट जो है एक अगस्त 2024 को आपकी एज लिमिट मिनिमम जो एज लिमिट होनी चाहिए वो आपके अठारह साल होनी चाहिए, ठीक है। और मैक्सिमम आपके देखिए यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं, तीस साल तक के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं और बत्तीस साल तक के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। बाकी और जो रिजर्वेशन कैटेगरी होती है उनके लिए यहाँ पे और एक्स्ट्रा छूट दी जाती है, वो भी आप लोगों को यहाँ पे ऐड कर लेनी है, ठीक है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था एस सी एस टी के लिए पाँच साल की, ओबीसी के लिए तीन साल की, बाकी पी डब्ल्यू डी वगैरह होते हैं दस साल तेरह साल और एक्स्ट्रा इनको एज लिमिट दी जाती है, यानी एज एक्स्ट्रा दी जाती है टाइम, ठीक है। बाकी और यहाँ पे आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा और यहाँ पे मेन मेन बातें हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए और बात आगे देखते हैं, यहाँ पे मेन मेन पॉइंट ही आपको मैं शेयर करूँगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लंबा नोटिफिकेशन है, ठीक है। फॉर्म भरते टाइम आप कोई भी दिक्कत ना करें, किसी भी तरह की दिक्कत हो जाती है तो आप उसको करेक्शन भी कर सकते हैं। और फॉर्म जब भरें तो आपको इसमें लाइव फोटो अपलोड करना पड़ेगा, ये चीज़ भी यहाँ पे आप लोग को ध्यान में रखनी है। सिग्नेचर आप कैसे भी कर सकते हो अपलोड, जैसे आप ठीक लगे। सबसे पहले मैं आपको फ़ीस के बारे में बता देता हूँ, केवल मेल कैंडिडेट के लिए फ़ीस पेमेंट करनी है, कभी कौन कैंडिडेट के U R U R category, OBC category और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से, ठीक है। अगर आप इन कैटेगरी से हैं और आप मेल कैंडिडेट हैं तो तो आपको सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है, तब तो आपको सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा, अन्यथा और किसी भी कैंडिडेट को कोई भी पेमेंट यहाँ पर नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया you are category से, ओबीसी कैटेगरी से, ठीक है, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, ठीक है। अगर आप इन सभी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा ओनली मेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में ध्यान रखना है। अगर आप लोग मान लो एससी कैटेगरी से हैं या फिर एसटी कैटेगरी से हैं तो आपको कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। या फिर आप कोई भी कैटेगरी से हैं और आप सिंपली फीमेल हैं, ठीक है, ऑल फीमेल यानी जितनी भी कैंडिडेट हैं और जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको भी कोई भी पेमेंट यहाँ पर नहीं करना, उनका भी फॉर्म है वो फ्री में बढ़ जाएगा, जीरो जीरो रुपीज़ में बढ़ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी फ़ीस को लेके। बाकी और जो स्पेशल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए अलग से यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रखी गई है, ठीक है ना। ये चीज़ भी यहाँ पे अच्छे से आपको चेक कर लेनी है। करेक्शन विंडो बाईस अप्रैल से लेकर चौबीस तेईस अप्रैल के बीच में खुला जाएगा। फॉर्म में आपका दिक्कत होता है तो उसका पेमेंट करके आप उसको करेक्शन भी कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम जब करेक्शन करोगे तो आपको दो सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा और सेकंड टाइम पे आपको पाँच सौ रुपये का करेक्शन करना पड़ेगा, ठीक है, पेमेंट देना पड़ेगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपकी समझ में आ गई होगी। बाकी आप सेंटर भी देख सकते हैं कि आपके सेंट्रल रीजन में कौन कौन से सेंटर हैं।
ठीक है। तो यहीं पे आपका इसी सिटी में आपका जो भी सिटी मतलब सेंटर आप कहीं भी दे सकते हो अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं इसकी जो एज, यहाँ पे आपको पेपर का एग्जामिनेशन स्कीम के बारे में बात कर लेते हैं कि पेपर में आपका क्या क्या पूछा जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। पेपर वन के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। इसमें क्या है कि दो पेपर होते हैं आपका, पेपर वन और पेपर टू, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पेपर टू के बारे में, सॉरी पेपर वन के बारे में। पेपर वन में आपको देखिए सबसे पहले ऑनलाइन एग्जाम होगा, ठीक है। ऑनलाइन एग्जाम के बारे में बात करूँ तो देखिए कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा, जिसमें अगर मैं बात करूँ जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से टोटल आपके पचास क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे, जो कि पचास नंबर के रहेंगे। साथ ही बात करना चाहूँगा जनरल अवेयरनेस के पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि पचास नंबर के रहेंगे। और बात करेंगे देखिए ब्रांच, जो भी आपकी ब्रांच होगी, मान लो सिविल से हैं अगर आप, तो आपसे सिविल से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और अगर आप देखिएगा मैकेनिकल मैकेनिकल से हैं तो मैकेनिकल से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अगर मान लो आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो इलेक्ट्रिकल जो भी आपकी ब्रांच है उससे सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। मतलब जो भी आपकी ब्रांच होगी उसी से रिलेटेड आपके हंड्रेड क्वेश्चन मार्क्स पूछे जाएंगे, ठीक है। टोटल जो टाइमिंग है वो आपका दो घंटे का टाइमिंग मिलेगा, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग आपकी वन बाई फोर की होती है, ये भी आपको अच्छे से चेक कर लेना है। पेपर आपका दोनों लैंग्वेज में होता है, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, ठीक है। ऑनलाइन पेपर होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका देखिए कंप्यूटर बेस्ड पेपर जो होगा टू, वो भी आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, जिसमें अगर मैं बताना चाहूँ आपको तो देखिए यहाँ पे पार्ट ए जो है क्या है कि आपका जो आपकी पेपर होगा वो आपका उसी से रिलेटेड पूछा जाएगा जो भी आपकी ब्रांच है। मान लो सिविल है तो सिविल से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि तीन सौ नंबर के रहेंगे, ठीक है। और इलेक्ट्रिकल है तो इलेक्ट्रिकल से आपके इलेक्ट्रिकल में जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिकल में जनरल जो भी है आपका जनरल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिकल वाले हैं तो इलेक्ट्रिकल से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और मैकेनिकल से हैं तो मैकेनिकल से सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि एक क्वेश्चन तीन नंबर का रहेगा। इसमें भी आपको जो है दो घंटे का इसमें भी आपको टाइमिंग दिया जाएगा, वन बाई फोर की इसमें भी आपको नेगेटिव मार्किंग होने वाली है, ठीक है भाई। तो ये भी आपका ऑनलाइन पेपर होगा जो कि आप लोग अच्छे से चेक कर लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जीरो पॉइंट टू फाइव की आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी, जो कि आप लोगों को अच्छे से चेक कर लेनी है, ठीक है भाई। तो मैंने इसके बारे में आपको सारा कंप्लीटली बता दिया, बाकी देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको डिटेल में Syllabus चाहिए तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बाकी मैं आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा नोटिफिकेशन में, सारी यहाँ पे आपको देखने को अपडेट यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल में क्या क्या पूछा जाएगा, मैकेनिकल में क्या क्या पूछा जाएगा, सिविल में क्या क्या पूछा जाएगा, तो वो सारा आपको यहाँ पे मिल जाएगा नोटिफिकेशन में, ठीक है। बीस नंबर पेज से, सॉरी अठारह नंबर पेज से शायद स्टार्ट है, तो वो आप लोगों को अच्छे से चेक कर लेना है, ठीक है भाई। और बात कर लेते हैं यहाँ पे क्या क्या मेन मेन पॉइंट है उनके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। बाकी मेरे हिसाब से और कोई यहाँ पे मेन जानकारी है नहीं, ठीक है। आगे मैं दिखाता हूँ आपको क्या क्या है और कुछ बच बचता है तो इसके सिवा पोस्ट प्रेफरेंस भी आप लोगों को बाद में देख लेनी है, ठीक है। एक मिनट और देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये क्वालिफाइंग मार्क्स को आप एक थोड़ा सा साइड ही कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स का अगर आप सोचोगे तो यहाँ पे बहुत कम है ये, ठीक है ना। बाकी कट ऑफ बहुत ज़्यादा ही लगता है, ठीक है ना भाई। बाकी यहाँ पे और कोई भी ज़्यादा अपडेट है नहीं है। बाकी आप पूरा नोटिफिकेशन को खंगा लेंगे तो मैंने सारा यहाँ पे अच्छे से चेक कर लिया है। बाकी यहाँ पे ये बता रखा है कि आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, वन ओ टी आर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। बाकी अगर आपने ओ टी आर रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो सबसे पहले आपको ओ टी आर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म दोबारा से लॉगिन करके पूरा प्रोसेस यहाँ पे बता रखा है। इस तरीके से भी आप लोग कर सकते हो, नहीं तो आपको यूट्यूब चैनल पर वीडियो मिल जाएगा कि फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, ठीक है।
एक बात मैं आपको सिंपली तरीके से अच्छे से बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे कुछ फिजिकल का कुछ क्राइटेरिया रखा गया है, तो उस क्राइटेरिया को एक बार आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि पहले काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनको पता नहीं होता है, तो उनके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। जो आपकी रीजन वाइज फिजिकल स्टैंडर्ड जो पर्सनल टेस्ट है वो कि आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अगर आप वेस्टर्न, वेस्टर्न हिमालय में आते हैं तो अगर आप इन स्टेट से हैं, इन स्टेट से, इन रीजन से हैं, तो आपकी जो हाइट है वो आपकी कितनी होनी चाहिए, एक सौ अट्ठावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। मिनिमम चेस्ट जो है सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर का यहाँ पे फुलाव मांगा गया है। वेट जो है forty five point five K G होना चाहिए। लेकिन एक और बात, यहाँ पर रनिंग भी आपकी कराई जाएगी, जो कि रनिंग आप लोग यहाँ पे समझ भी नहीं पाएंगे, आप लोग सोचेंगे क्या इसमें रनिंग भी होगी। हाँ जी भाई, रनिंग होगी, लेकिन इसका कोई भी नंबर नहीं जुड़ेगा, जो कि केवल और क्वालि-, क्वालिफाइंग नेचर होगा, केवल आपको पास करना मैंडेटरी है। ये भी चीज़ आपको अच्छे से चेक कर लेनी, ठीक है। एक मील रनिंग आपको कंप्लीट करनी है क्या, क्या मिनट में, दस मिनट में, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पे चेक कर लेनी है, ठीक है भाई। तो यहाँ पे तभी आप लोगों को अगले फेज के लिए यहाँ पे बुलाए जाओगे, बाकी आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और इसी तरीके से मान लो आप लोग जैसे कि सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, इन जगह से बिलोंग करते हैं जो कि ईस्टर्न हिमालय में आते हैं, तो उनके लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट, बावन सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। पेट जो है सेम है, बाकी सेम है, ठीक है। इसी तरीके से मान लो आप इन, इन एरिया से आते हैं, नॉर्थ यहाँ पे वेस्टर्न रीजन से आते हैं, तो आपकी बासठ पॉइंट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। बाकी एक सौ सत्तावन सभी जगह है, बाकी और कुछ नहीं है। रिलैक्सेशन कैटेगरी के लिए टू पॉइंट सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया गया और कुछ भी नहीं है। बाकी ये चीज़ मैं आपको एक्स्ट्रा दी गई थी इसमें, तो वो चीज़ मैंने आपको बता दी है। नोटिफिकेशन अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन आप हमारे टेलीग्राम चैनल से पढ़ सकते हैं। मैंने पूरा डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर दिया नोटिफिकेशन के बारे में। नोटिफिकेशन आज की डेट में मिल जाएगा, जो कि आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है भाई। तो मैंने इसके बारे में आपको पूरा डिटेल में बता दिया। बाकी फॉर्म अप्लाई करने से पहले एक बार नोटिफिकेशन को पढ़ लीजिएगा, लेकिन फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट या क्वेश्चन बनता हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने यार दोस्तों में कर सकते हैं। और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल पाए। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।